जे आ नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आरेस्ट न्यूस के को नए वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आकरकार जो इंडिया सी वूमेंस और इंडिया ए वूमेंस टीम के बीच में रोमांचक बंडे मुकाबला खेला गया उसी इस मैच की हैलेट को जानने के लिए बिल्कुल बने रही एगा अंत तक इस वीडियो में और वहीं दोस्तों यहाँ पर हम आपको क्रिकेट जगत से जूड़ी जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरे निकल कर आ रही हैं उनके बारे में बताएंगे जैसे कि जो दूसरी बड बड़ी खबर के बारे में बात करेंगे वह यह होगी कि भारतिय टीम का साउथ आफ्रिका के खिलाफ दोरे से पहले बीसी सीरीज के लिए विराट कोली और रुवित शर्मा नहीं अब यह खिराड़ी बनेगा कफ्तान जानने के बाद नाम आप पिर जाओगे हैरान तो दो वीडियो का लाइक टार्गेट हमने रखा है बस मात्र 500 लाइक का तो आप अभी ही इस वीडियो को जरूर लाइक करना और अगर आप ही हमारी चैनल आरे इस न्यूस पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दवाईएगा जिससे कि आपको क्रिकेट से जूड़ी तमाम जनकारिया और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे तो चलिए अब आपका जटा समय ना लित हुए बात करते हैं इस पूरी ख़बर के बारे में दोस्तो जैसे कि आप सभी को बताएगी भारतिया महिला टीम के बीच में स क्रिकेट चलेंजर ट्रॉफी 2021 से 22 खेली जा रही है तो वहीं दोस्तो इस सेनियर वुमेंस क्रिकेट चलेंजर ट्रॉफी में एक से बढ़कर एक रोमांचक मुकाबले खेले जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और ऐसा ही रोमांचक मुकाबला इंडिया A और इंडिया C टी सिखा पांडे ने टोस जीतकर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया जहाँ पर उनका बल्ले बाजी करने का फैसला उनकी टीम के लिए शुड़वात में तो बिल्कुल भी सही साबित हुआ नहीं जी यहां दोस्तों जैसे कि आप सभी यहां पर स्कोर कार्ड में देख प मैदान पर बल्ले बाजी करने के लिए उतरी आरार शाह और अनुषका शर्मा जहांपर आरार शाह ने इस मुकाबले में 37 गिंदों में 11 रनों की पाली खेली और अपनी इस पारिमनों ने एक चौक का लगाया हलाकि यहांपर अनुषका शर्मा 18 गिंदों में 13 रन बनाकर इस एक की टीम काफी ज़्यादा मुसीबतों में दिखाई दे रही थी लेकिन दोस्तों फिर किसी को क्या ही पता था कि इस मुकाबले में राधायादव और चलूरू पराथियोसा का तोफान देखने के लिए मिलेगा जिया दोस्तों यहांपर राधायादव ने शांदार बल्लेबाजी करते हुए 98 गिंदों में 82 रनों की पारी खेली तो वहीं चालूरू ने इस मुकाबले में 64 गिंदों में 63 रन बनाए और इन्धी दोनों की बल्लेबाजी की बदोलत इंडिया सी टीम में एक समानित स्कोर तक पहुंच सकी जहांपर इन्होंने 205 रनों का लक जैसे कि आप सब यहांपर स्कोर कार्ड में देख सकते हो तो वहीं दोस्तों फिर मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए जब 206 रनों के लक्षा के जवाम में इंडिया एकी टीम उतरी तो इंडिया एकी टीम की भी शुड़ात ज्यादा अच्छी नहीं रही ज़िए दर त्रेपन रन बनाए और वहीं बात करें इसने राना की तो इसने राना ने इस मुकाबले में 75 गिंदों का सामना करते हुए 60 रनों की पारी खेलिए और अपनी 60 रनों की पारी मौनों ने 7 चौके लगाए और इसी के साथ इंडिया ए टीम ने अंतिम ओवर में जाकर जब इ तो इसमें दोस्तों आपर इंडिया एकी तरफ से दमतार प्रेदर्शन इस मुकाबले में देखने के लिए मिला और अब तक टूर्णामेंट में सबसे अबल प्रेदर्शन इडिया वी के बाद इंडिया एका ही आता है तो इसमें दोस्तों अब आपकी क्या राए एंडिय एक इस प्रदर्शन के बारे में आप भारती टीम की बल्लेबाजों को दसमें से कितने अंगते न चाहोगा आप अपनी गीमती रहा है और विचारा में नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए बागे बड़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है दोस्तों जैसे कि आप सभी को पढ़ाईगी भारत और नीजिलेंड के बीच में दो मैचों की टेस्ट सीरीज का समापना बहुच चुका है जहां पर इस दूसरे टेस्ट मुकाबले को जीतने के साथ ही भारतिया टीम ने एक शुनने से ये सीरीज अपने नाम करी तो वहीं दूस्तों आपको बताएं कि पहला टेस्ट मुकाबले है इस सीरीज का डुरा रहाता और ऐसे में दूसरे टेस्ट मुकाबले को जौनसी टीम जीती भाही टीम इस मुकाबले की सीरीज को अपने नाम कर लेती और भारत ने ये कारناमा कर गर दिखाया जहांपर भारते टीम ने निजिलेंड की टीम को 50 या फिर 100 रनों से नहीं बलकि कुल मिलाकर 372 रनों से हार दी है जो कि एक काफी बड़ी हार है और भारते टीम अगर बत और किसी टीम से हारी है तो वो 372 रनों से सबसे जादा रनों से हारने वाली टीम बनी तो वहीं दोस्तों हमापको बता दें कि इसे बीच भारते की टिम के बल्ले वाजी और गेंदवाजू ने दूसरे टेश्ट मुधाबले बखाळा डिड़ेशन कीघा, गर्वार्य जि þू साइब फेरी दूस्तों यूद्वार्ते की बारते हो अब लिए पारते की अनुधग पर इस लिश्ट में जो सबसे पहला बड़ा बयान निकल कराता है वो है माइकल वॉक का जहाँ पर माइकल वॉक कहते हैं कि भारत ने शांदार प्रदेशन किया न्यूजिलेंड के खिलाफ ऐसा लगा एक समय के लिए कि ये मैच इंगलेंड के साथ भारत ये टीम खेल रही है जब भारत और इंगलेंड की टेस्टे सिरीज हुई थी तब भारत ने पिच को अपने अनुकूल बनायता है तो वहीं दोस्तों बात करें आगे बड़तों अगले बयान के बारे में जो अगला बयान निकल कराता है वो है स्वयवक्तर का बड़ी खबर निकल करा रही है वो ये है पर जैनतियादव ने आज जिस तरह से गिंदबाजी की वो सरानी है और वहीं दोस्तों आप सब यहाँ पर देख भी सकते हो पूरा स्कोर कार्ड की जैनतियादव ने इस मुकाबले में कुल मिलाकर मात्र 14 ओवरी फैके थे हाला कि तीसरे दिन के मुकाबले में जैनतियादव की तरफ से इतना जादव कुछ खास प्रदेशन देखने के लिए मिला नहीं था लेकिन आज जब चौते दिन जैनतियादव मैदान पर उतुरे तो जैनतियादव ने शांतर गेंदवाजी करवा कर चार बड़ी सफलता है हासिल की तो वहीं रवी चंदरन अश्विन को भी चार विकेट हासिल हुए और इसी के साथ अब भारतिया टीम ने 372 रनों से इस मुकाबले को जीतने के साथ ही एक नया किरतिमान अपने नाम कर लिया तो अपनी किमती रहे और विचारा में नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर गए जरूर बताईएगा तो चलिए बागे बढ़त करते हैं अगली खबर के बारे में जो अगली बड़ी पसंदा योगी वीडियो चलागा तो वीडियो को लाइक करना साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना जिससे की जो आगे अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए बिलती रहे तो मिलेंगे अगली को इसी जानकारी वे तब तक के लिए जय हि कारियों से अपडेटिड रह सकें